हेलो दोस्तों, welcome to student channel में आप लोग का स्वागत है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि न्यू बुक जो रेलवे ग्रुप डी परीक्षा question bank 2022 का जो न्यू क्वेश्चन आया है, इसमें इसका बुक जो आया है 30 शिफ्ट का volume 1 आया है। इसका डेली सीरीज चल रहा है इस चैनल पर साइंस का डेली। आने वाला एलपी एग्जाम के लिए 20 में 20 आपको क्वेश्चन में सॉल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन को आपको देखना है, साइंस डेली प्रैक्टिस करवा रहे हैं। तो इस चैनल को अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करिए और लाइक जरूर करिए, जिससे होगा आप मोटिवेट होंगे कि आप लोग को 30 शिफ्ट का लगातार कंटिन्यू आप लोग को क्वेश्चन प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसलिए क्योंकि बुक जो है इस मार्केट में बहुत अभी महंगा चल रहा है, अगर आप लोग इसका डेली अगर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप लोग शेयर जरूर कीजिए। जो स्टूडेंट अगर बुक नहीं अगर लेना चाहते हैं वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकेगा, इसलिए शेयर आप लोग ज़रूर करें। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, क्वेश्चन किस प्रकार से क्वेश्चन इसका दिया, क्योंकि न्यू बुक आया है इसका volume 1, क्योंकि ग्रुप डी में जो क्वेश्चन हुआ था 2022 में उसका हुआ था 99 शिफ्ट है, ये volume 1 30 शिफ्ट है। तो आगे इसका volume 2 भी आएगा, उसका भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, ये कब का क्वेश्चन है? ये है क्वेश्चन 18 तारीख 8वां महीना 2022, थर्ड शिफ्ट का है, सेट 6 है। तो ये अगर आप क्वेश्चन अगर नहीं देखे हैं, प्लेलिस्ट जाकर बना हुआ है, क्वेश्चन देख सकते हैं पार्ट 1 से। साइंस का डेली आपको डेली हम प्रैक्टिस करा रहे हैं, डेली आप लोग का अगर सपोर्ट मिलेगा तो लगातार आपको इस सीरीज चलता ही रहेगा। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, क्वेश्चन किस प्रकार से है। तो देखिए क्वेश्चन में क्वेश्चन इसका किस प्रकार है। तो चलिए देखिए क्वेश्चन जैसे कि देख सकते हैं छः नंबर क्वेश्चन, छः नंबर क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। क्वेश्चन में क्या कहा गया? क्वेश्चन में कहा गया छः नंबर में, तापन उपकरण का हीटिंग एलिमेंट बनाने हेतु चुने जाने के लिए किसी पदार्थ में कौन सा गुण अनिवार्यता मौजूद होनी चाहिए। क्वेश्चन में कहा गया कि तापन उपकरण का हीटिंग एलिमेंट बनाने हेतु चुने जाने के लिए किसी पदार्थ में कौन से गुण अनिवार्य मौजूद होनी चाहिए। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। जैसे देखिए एक नंबर में कहा गया कि उच्च गलनांक होना चाहिए, दो में कहा गया उच्च प्रतिरोधता होना चाहिए, तीन में कहा गया निम्न प्रतिरोध होना चाहिए। तो बताइए तीन में से कौन इसका सही, option A, option B, option C, option D, कौन इसका सही हो जाएगा छः का। तो छः का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो छः का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा केवल, केवल इसका हो जाएगा आंसर सी, एक और दो, इसका एक और दो इसका आंसर हो जाएगा। क्या एक में क्या है? उच्च गलनांक और उच्च गलनांक, दो में उच्च प्रतिरोधता। इसका ऑप्शन हो जाएगा छः का सी आंसर, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया तापन उपकरण का हीटिंग एलिमेंट बनाने हेतु चुने जाने के लिए किसी पदार्थ में कौन से गुण अनिवार्यता मौजूद होनी चाहिए? तो क्या होनी चाहिए? उच्च गलनांक और उच्च प्रतिरोध, उच्च प्रतिरोधकता, रोधकता। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, जैसे कि देख सकते हैं आठ नंबर क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन में कहा गया जीनों के कुछ लक्षणों का उल्लेख नीचे किया गया है, कौन सा विकल्प जीनों के गलत संरक्षण को दर्शाता है? क्वेश्चन में कहा गया जीनों के कुछ लक्षणों का उल्लेख नीचे किया गया है, कौन सा विकल्प जीनों के गलत लक्षण का दर्शाता है? तो बताइए इसका आंसर आठ का क्या हो जाएगा। तो आठ का आंसर देख सकते हैं, चार ऑप्शन दिया गया है नीचे, तो बताइए आठ का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। इनमें से कोई परिवर्तन नहीं होता है, इनमें से कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसका आंसर कौन कहा गया गलत है, तो ये ऑप्शन डी इसका गलत है, कहा इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो इसमें कहा गया ऑप्शन आठ का डी आंसर हो गया। ए में कहा गया ये प्रोटीन का उत्पादन करके लक्षणों को नियंत्रित करते हैं। बी में कहा गया ये डीएनए का खंड है। सी में का प्रत्येक जन जन जन्य कोशिकाएं में एक जीन सेट होता है। तो इसमें क्या कहा गया कौन गलत है, गलत लक्षण को दर्शाता है, तो ऑप्शन डी इनमें से कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, क्या क्वेश्चन में कहा गया चुंबकीय क्षेत्र का, चुंबकीय क्षेत्र के अंदर स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल का निर्धारण करने के लिए इनमें से किस नियम का उपयोग किया जाता है? कहा गया क्वेश्चन में चुंबकीय क्षेत्र के अंदर स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल का निर्धारण करने के लिए इनमें से किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो बताइए नाइन का आंसर क्या हो जाएगा। तो नाइन का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम जो है चुंबकीय क्षेत्र के अंदर स्थित धारावाही चालक बल का निर्धारण करने के लिए किया जाता है। तो बल का निर्धारण कौन करता है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। तो ऑप्शन नाइन का बी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? ग्यारह में कहा गया कि मनुष्य का निम्न में से कौन सा अंग उत्सर्जन अंग के रूप में कार्य नहीं है। क्वेश्चन में कहा गया मनुष्यों का निम्न में से कौन सा अंग उत्सर्जन उत्सर्जन अंग के रूप में कार्य नहीं करता है। तो बताइए ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका छोटी आंत। छोटी आंत जो है मनुष्य का उत्सर्जन अंग के रूप में कार्य नहीं करता है। फेफड़ा करता है, त्वचा करता है, बड़ी आंत करता है, कौन नहीं करता है? छोटी आंत नहीं करता है। तो चलिए ग्यारह का बी आंसर हो गया। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर चलिए। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, बारह नंबर क्वेश्चन, बारह में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म लघु और मध्यम एमएसएमई के क्षेत्र की वृद्धि एवं विकास में सहायता करने के प्रयोजनार्थ भारतीय संसद का एक अधिनियम के तहत उन्नीस सौ नब्बे में स्थापित एक स्वतंत्र वित्तीय संस्था है। क्वेश्चन में कहा गया निम्न में से कौन सा सूक्ष्म लघु और मध्यम एमएसएमई के क्षेत्र की वृद्धि एवं विकास में सहायता करने के प्रयोजनार्थ भारतीय संसद का एक अधिनियम के तहत उन्नीस सौ नब्बे में स्थापित एक स्वतंत्र वित्तीय स्थान है। तो बताइए इसका बारह का आंसर क्या हो जाएगा? तो बारह का आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा सिडबी। क्या हो जाएगा? सिडबी इसका आंसर बारह का बी हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन तेरह नंबर क्वेश्चन कहा गया भारत के निम्नलिखित प्रसिद्ध चर्चों में से कौन सा अपने स्थान के साथ साथ सुमिलित नहीं है? कहा गया भारत के निम्नलिखित प्रसिद्ध चर्चों में से कौन सा अपने स्थान के साथ सुमिलित नहीं है? तो देखिए ऑप्शन ए बी सी में दिया गया, ये चर्च है, ये कहाँ स्थित है? ये इसके साथ सुमिलित नहीं होना चाहिए। तो देखिए इसका आंसर देखिए तेरह का क्या हो जाएगा? तो तेरह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा option C Saint John in the Wilderness church. ये कहा गया ये पुडुचेरी में है, लेकिन ये नहीं है, ये पुडुचेरी में नहीं है, क्वेश्चन में कहा गया। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। उसके बाद देखिए ये, ये जो क्वेश्चन है कहा गया उसके बाद देखिए एम देखिए शांत कुज वेस्लियक, शांत कुज बेसिलिका ये कोचिंग में है। उसके बाद बी में base, basic, basilica of Bom Jesus ये कहाँ है? गोवा में। डी में देखिए सेंट पॉल कैथेड्रल कहाँ है? कोलकाता में। लेकिन इसमें कहा गया अपने स्थान के साथ सुमिलित नहीं है, तो ऑप्शन सी सुमिलित नहीं है। Saint John in the Wilderness church ये पुडुचेरी में कहा गया, ये नहीं है, ये पुडुचेरी में नहीं है। इस प्रकार इसका आंसर कहा गया कौन सुमिलित नहीं है, तो ऑप्शन सी इसका सुमिलित नहीं है, ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए किस प्रकार से क्वेश्चन है। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए क्वेश्चन किस प्रकार से है। आगे देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, सत्रह नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? सत्रह में कहा गया जब नदी का पानी चैनल के बाहर नदी के तटों का अपरदन करता है तो नदी में बनने वाले मोड़ को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन में कहा गया जब नदी का पानी चैनल के बाहर नदी के तटों पर अपरदन करता है तो नदी में बनने वाले मोड़ को क्या कहा जाता है? तो बताइए सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा बिशप, इसका आंसर बिशप हो जाएगा सत्रह का बी आंसर। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन बीस नंबर क्वेश्चन, बीस में कहा गया कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे में डैश के द्वारा की गई थी, की गई थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे में डैश द्वारा की गई थी। तो बताइए बीस का आंसर क्या हो जाएगा? बीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर स्वामी विवेकानंद। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे में डैश द्वारा की गई थी, स्वामी विवेकानंद द्वारा। तो क्या बीस का ऑप्शन बी आंसर हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया इक्कीस नंबर क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी रेखाएं किसी गोलीय दर्पण का अभिलंब के रूप में कार्य करता है। क्वेश्चन में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी रेखाएं किसी गोलीय दर्पण पर अभिलंब के रूप में कार्य करती है। तो देखिए एम कहा गया ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा। बी दो नंबर में कहा गया वक्रता केंद्र और अब आपतन बिंदु को मिलाने वाली रेखा। तीन नंबर में कहा गया फोकस और आपतन बिंदु को मिलाने वाली रेखा। तो ए बी सी में बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन इसका तीन को दिया गया है, तीनों में बताना है ए सही है या ए दो, एक नंबर दो नंबर सही है या दो तीन सही है, बताइए कौन इसका सही हो जाएगा। इक्कीस का, तो इक्कीस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एक और दो सही है, एक और दो दोनों सही है। इसका हो जाएगा आंसर एक इक्कीस का ए, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा और वक्रता केंद्र को आपतन बिंदु को मिलाने वाली रेखा, तो ए और दो इसका सही हो गया। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस नंबर में कहा गया कार्बन डैश के कारण अस्थायी यौगिक बनाने में सक्षम होता है। कहा गया कार्बन डैश के कारण अस्थायी यौगिक बनाने में सक्षम होता है, तो बताइए बाईस का आंसर क्या हो जाएगा। तो बाईस का आंसर ऑप्शन ए हो गया, अपने छोटे परमाणु आकार के, अपने छोटे परमाणु आकार के कार्बन डैश के कारण अस्थायी यौगिक बनाने में सक्षम होता है, अपने छोटे परमाणु के आकार। ऑप्शन ए हो गया बाईस का। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया छब्बीस नंबर क्वेश्चन, छब्बीस में कहा गया एक क्षैतिज सीधे तार में धारा पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती है तो पूर्वी सिरे सो सिरे से देखे जाने पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं की दिशा क्या होगी। कहा गया क्वेश्चन में एक क्षैतिज सीधी तार में धारा पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती है, पूर्वी सिरे से देखे जाने पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं की दिशा क्या होगी। तो बताइए छब्बीस का आंसर क्या हो जाएगा। छब्बीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आंसर, तार के लंबवत तल में वामावर्त, तार के लंबवत तल में वामावर्त, इसका आंसर छब्बीस का ए हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया एक क्षैतिज सी, सीधे तार में धारा पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होते हैं, पूर्वी सिरे से देखे जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की रेखाएं की दिशा तार के लंबवत तल में वामावर्त हो जाएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा छब्बीस का। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए। अट्ठाईस में क्या कहा गया, अट्ठाईस में कहा गया एक मैग्नीशियम रिबन वायु ऑक्सीजन में एक चमकदार लौ के साथ जलता है और एक सफ़ेद पदार्थ एक्स में परिवर्तन हो जाता है, एक्स क्या है? क्वेश्चन में कहा गया एक मैग्नीशियम रिबन रिबन वायु ऑक्सीजन में एक चमकदार लौ के साथ जलता है और एक सफ़ेद पदार्थ एक्स में परिवर्तन हो जाता है, एक्स क्या है? तो बताइए अट्ठाईस का आंसर क्या हो जाएगा? तो अट्ठाईस का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इसका answer M G O, M G O option B answer होगा, अट्ठाईस का बी आंसर हो जाएगा, अट्ठाईस का बी इसका आंसर हो जाएगा। मैक्स, मैक्स, मैग्नीशियम ऑक्सीजन, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अट्ठाईस का बी। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। तीस नंबर क्वेश्चन, तीस में कहा गया निम्नलिखित में से किसकी परमाणु त्रिज्या सबसे बड़ी है? क्वेश्चन में कहा गया निम्नलिखित में से किसकी परमाणु त्रिज्या सबसे बड़ी है? तो बताइए तीस का आंसर क्या हो जाएगा? तीस का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, आयोडीन का। आयोडीन का जो त्रिज्या, परमाणु त्रिज्या सबसे बड़ी होगी। ऑक्सीजन, क्लोरीन और क्लोरीन और फ्लोरीन से ज़्यादा होगा किसका? आयोडीन का। तो तीस का डी आंसर। चलिए आगे देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, आगे क्वेश्चन की ओर देखिए, तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस में कहा गया कि जैव निम्नीकरण अपशिष्ट के बड़े पैमाने पर उत्पादन के कुछ प्रभावों का उल्लेख नीचे किया गया है, गलत कथन का चयन कीजिए। कहा गया क्वेश्चन में जैव निम्नीकरण अपशिष्ट के बड़े पैमाने पर उत्पादन के कुछ उत्पादन के कुछ प्रभावों का उल्लेख नीचे किया गया, गलत कथन का चयन कीजिए। तो बताइए तैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? तैंतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर। लैंडफिल में भेजे जाने वाले अपशिष्ट की मात्रा बढ़ जाती है। लैंडफिल में भेजे जाने वाले अपशिष्ट की मात्रा बढ़ जाती है, तो ऑप्शन इसका बी आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया जैव निम्नीकरण अपशिष्ट के बड़े पैमाने पर उत्पादन के कुछ प्रभावों का उल्लेख नीचे किया गया, गलत कथन का चयन कीजिए। इसमें गलत कौन है? ऑप्शन बी इसका गलत है। ऑप्शन ए देखिए मृदा पोषण तत्वों पर पुनः पुनः पूर्ति करता है। सी में देखिए कहा गया यह मच्छरों के प्रजनन स्तर के रूप में कार्य करता है जिससे बीमारी फैल जाती है, ये भी सही है। डी में का दुग्धता देता है, ये भी सही है। कौन गलत है? ऑप्शन बी इसका गलत है, क्योंकि अपशिष्ट पदार्थ क्या होता है, ये सब फैलता है, लेकिन इसमें बी में गलत, इसका गलत कथा, गलत कथन का चयन कीजिए, तो गलत कौन है? ऑप्शन बी इसका गलत है, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया इसमें गलत में कहा गया लैंडफिल में भेजे जाने वाले अपशिष्ट की मात्रा बढ़ जाती है, ये गलत है। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया, जैसे देख सकते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन, जैसे कि देख सकते हैं तीन नंबर सैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, कहा गया दिए गए परिपथ में तीन ओम प्रतिरोध में प्रवाहित धारा ज्ञात कीजिए। तो देखिए तीन ओम चार ओम दिया गया है, इसको क्या करना श्रेणी क्रम में आर एस बराबर R one plus R two, इसको जब जोड़िएगा तो क्या तीन ओम प्लस चार ओम, तो कितना हो जाएगा सात ओम हो गया। कितना हो गया सात ओम। अब देखिए सात ओम हो जाने के बाद क्या, अब वोल्ट कितना हमको पता है, वोल्ट है पाँच, ये पता है। तो इसका सूत्र क्या लगेगा, V बराबर आई आर, क्या लगेगा V बराबर आई आर. तो हमको V पता है, आर पता है, आई निकालना है, तो आई बराबर, आई बराबर क्या हो जाएगा, आई बराबर क्या हो जाएगा, क्योंकि आई जब हम निकालेंगे, आई जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, V बाय आर हो जाएगा, V बाय आर हो जाएगा, V बाय आर हो जाएगा। तो V का मान कितना है पाँच, आर का मान कितना है सात, तो पाँच बटा सात एम्पियर निकल कर चल आएगा इसका आंसर। तो सैंतीस का आंसर क्या हो गया, सैंतीस का आंसर ऑप्शन बी हो गया, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा पाँच बटा सात एम्पियर। समझ गए यहाँ तक क्वेश्चन। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया, कहा गया उनचालीस नंबर क्वेश्चन में बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना किस वर्ष शुरू की गई थी। कहा गया बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना किस वर्ष शुरू की गई थी। तो बताइए उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा, उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा, तो उनचालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका आंसर 2012 में, 2012 में बांध पुनर्वास सुधार परियोजना किस वर्ष शुरू की गई थी, 2012 में, उनचालीस का ए आंसर। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, देखिए क्वेश्चन तैतालीस नंबर क्वेश्चन, तैतालीस में कहा गया सोडियम धातु के जल के साथ अभिक्रिया कराने पर क्या होता है। क्वेश्चन में कहा गया सोडियम धातु के जल के साथ अभिक्रिया कराने पर क्या होता है? तो बताइए तैतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? तैतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो तैतालीस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आंसर, हाइड्रोजन गैस और सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन बनते हैं, क्योंकि सोडियम धातु को के जल के साथ अभिक्रिया जब कराइएगा तो क्या बनेगा? हाइड्रोजन गैस और सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन बनते हैं। तो ऑप्शन इसका तैतालीस का ए इसका आंसर निकल कर चलाया। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, जैसे कि देख सकते हैं, क्योंकि करंट क्वेश्चन को हम छोड़ रहे हैं, करंट क्वेश्चन को छोड़ रहे हैं क्योंकि पुराना करंट को कोई महत्व नहीं है। चलिए क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन किस प्रकार से क्वेश्चन इसका दिया गया है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, देखिए क्वेश्चन में इक्यावन नंबर क्वेश्चन, इक्यावन नंबर में क्या कहा गया, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। तो बताइए ऑप्शन ए, ऑप्शन ए देखिए पदार्थ है ये, ये क्या है पदार्थ, ये है पीएच मान। तो नींबू का रस का कितना होता है, नींबू का रस का कितना होता है, तो बताइए आप लोग। देखिए क्वेश्चन में किस प्रकार से क्वेश्चन इसका दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया है। तो देखिए नींबू का रस, नींबू रस का कितना मान होता है, तो इक्यावन का आंसर बता दीजिए क्या हो जाएगा। इक्यावन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा, ए का सी, नींबू रस का हो जाएगा दो दशमलव दो, नींबू रस का हो जाएगा दो दशमलव दो हो जाएगा। उसके बाद जठर रस का दो नंबर, जठर रस का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका, इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा एक दशमलव दो हो जाएगा, एक दशमलव दो जठर रस का पीएच मान एक दशमलव दो हो जाएगा। उसके बाद देखिए तीन नंबर का, तीन मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, क्या इसका डी हो जाएगा, इसका डी हो जाएगा दस, पीएच मान दस हो जाएगा। अब तीन नंबर, चार नंबर देखिए, चार नंबर में, चार नंबर में क्या सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन, इसका क्या हो जाएगा चौदह हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा चौदह पीएच मान। तो इक्यावन का क्या हो गया डी आंसर। नींबू रस का क्या हो जाएगा दो दशमलव दो हो जाएगा, जठर रस का क्या हो जाएगा एक दशमलव दो हो जाएगा, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन का कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन किस प्रकार से है।
उसके बाद देखिए बावन नंबर क्वेश्चन, बावन में कहा गया कुछ पौधे अपनी जड़ों से नए पौधों भी पैदा कर सकते हैं, डैश ऐसे ही पौधे का एक उदाहरण है। उदाहरण है। कहा गया क्वेश्चन में कुछ पौधे अपने जड़ों से नए पौधों भी पैदा कर सकते हैं, डैश ऐसे ही पौधे का एक उदाहरण है। बताइए बावन का आंसर क्या हो जाएगा? बावन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शकरकंद। शकरकंद जो है कुछ पौधे अपने जड़ों से नए पौधों पैदा कर सकता है, डैश ऐसे पौधे। शकरकंद एक ऐसा पौधा है जो जड़ों से जड़ों से पौधा पैदा कर सकता है। तो ऑप्शन बावन का ए आंसर हो गया। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन में पचपन नंबर क्वेश्चन, पचपन में कहा गया चिपको आंदोलन के संदर्भ में गलत विकल्प का चयन कीजिए। कहा गया चिपको आंदोलन के संदर्भ में गलत विकल्प का चयन कीजिए। चार ऑप्शन दिया गया, कौन गलत है ये बताइए। तो ऑप्शन ए में कहा गया यह पेड़ को बचाने के लिए चलाया गया एक हिंसक आंदोलन था। उसके बाद देखिए बी में कहा गया इनमें वन संरक्षण के प्रयासों में समुदायों की भागीदारी सुनिश्चित की है। उसके बाद सी में कहा गया इनमें से सरकार को वन उपज के उपयोग से संबंधित उनकी प्राथमिकताओं पर पुनर्विचार करने के लिए मजबूत मजबूर किया। डी में कहा गया लोगों ने महसूस किया कि मृदा की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए वन आवश्यक है। तो इसमें बताइए कौन गलत है। चार ऑप्शन दिया गया है, कौन इसका पचपन का गलत है? तो पचपन का ए इसका गलत है। यह पेड़ों को बचाने के लिए चलाया गया एक हिंसक आंदोलन था, ये गलत था। कौन गलत है? ये गलत ऑप्शन पचपन का ए गलत है, क्योंकि देखिए बीम सही है, इनमें वन संरक्षण प्रयासों में समुदाय की भागीदारी सुनिश्चित की है, सही है। सीम देखिए कहा इसमें सरकार को वन उपज के उपयोग से संबंधित उनकी प्राथमिकताओं पर पुनर्विचार करने में मजबूर किया, ये भी सही है। डीम देखिए कहा गया लोगों ने महसूस किया कि मृदा गुणवत्ता बनाए रखने के लिए वन आवश्यक है, ये भी सही। कौन गलत है? ऑप्शन ए। चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन, आगे देखिए क्वेश्चन उनसठ नंबर क्वेश्चन, उनसठ नंबर में क्या कहा गया? निम्नलिखित में से कौन सा पौधों में संग्रहित कार्बोहाइड्रेट हैं? कहा गया क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा पौधों में संग्रहित कार्बोहाइड्रेट हैं? तो बताइए उनसठ का आंसर क्या हो जाएगा? किसमें चार ऑप्शन में कार्बोहाइड्रेट संग्रहित होते हैं उनसठ का, तो उनसठ का बी आंसर हो जाएगा स्टार्च।
निम्नलिखित में से कौन सा पौधे में संग्रहित कार्बोहाइड्रेट होते हैं? तो स्टार्च। स्टार्च में क्या होता है? संग्रहित कार्बोहाइड्रेट होता है। किस पौधे में? पौधों में संग्रहित कार्बोहाइड्रेट होते हैं। कहा गया क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन से पौधों में संग्रहित कार्बोहाइड्रेट होते हैं? स्टार्च में। तो उनसठ का बी आंसर स्टार्च हो जाएगा, ऑप्शन बी। तो चलिए आइए क्वेश्चन की ओर। देखिए साठ नंबर क्वेश्चन, साठ में कहा गया भारतीय संविधान अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ई पंचायत की, की किस विशेषता से संबंधित है? भारतीय संविधान अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ई पंचायत की किस विशेषता से संबंधित है? तो बताइए साठ का आंसर क्या हो जाएगा? साठ का आंसर ऑप्शन डी इसका हो जाएगा, पंचायत की अवधि। पंचायत की अवधि, ऑप्शन साठ का डी आंसर हो जाएगा। चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन बासठ नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला गणतंत्र दिवस इनमें से किस वर्ष मनाया गया था? कहा गया भारत का पहला गणतंत्र दिवस इनमें से किस वर्ष मनाया गया था? तो बताइए बासठ का आंसर क्या हो जाएगा? तो बासठ का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, 1950 में मनाया गया था। 1950 में गणतंत्र दिवस पहला मनाया गया था। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आए क्वेश्चन देखिए, देखिए आए क्वेश्चन पैंसठ नंबर क्वेश्चन, पैंसठ में कहा भारत दक्षिण एशिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है जो पृथ्वी के भूक्षेत्रफल डैश में फैला है। कहा गया क्वेश्चन में भारत दक्षिण एशिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है जो पृथ्वी के भू क्षेत्रफल के डैश में फैला हुआ है। तो बताइए कितना फैला हुआ है? पैंसठ का। तो पैंसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका आंसर दो दशमलव चार परसेंट। भारत दक्षिण एशिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है जो पृथ्वी के भू क्षेत्रफल के डैश में फैला हुआ, दो दशमलव चार में फैला हुआ है। तो ऑप्शन पैंसठ का ए हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद चलिए आइए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, उनहत्तर में कहा गया एक गोलीय दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन माइनस जीरो दशमलव पाँच है, दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब कैसा होगा? तो बताइए उनहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? उनहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, उनहत्तर का ए हो जाएगा, वास्तविक उल्टा और छोटा, क्योंकि एक गोलीय दर्पण द्वारा उस पर आवर्धन जो होता है ये क्या है, माइनस जीरो दशमलव पाँच है, तो दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा होगा, वास्तविक उल्टा और छोटा होगा। तो उनहत्तर का क्या हो जाएगा, उनहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका ए आंसर होगा, क्योंकि जैसे देख सकते हैं आप ये जो है ये अवतल दर्पण है, ये अवतल दर्पण है, तो अवतल दर्पण वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, जो आवर्धन जो आवर्धन इसका होता है वो ऋणात्मक होता है, क्या होता है, ऋणात्मक होता है। उसके बाद अवतल दर्पण आवर्धन यदि धनात्मक प्रतिरोध पर धनात्मक हो तो प्रतिबिंब आभासित वस्तु से बड़ा बनेगा। तो इस प्रकार से इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया, उनहत्तर का ए हो जाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर, वास्तविक उल्टा और छोटा। आगे देखिए क्वेश्चन, आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, इकहत्तर में कहा बंधन बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी, बंधन बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो बताइए इकहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा, इकहत्तर का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 2015 में। 2015 में बंधन बैंक की स्थापना हुई थी। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर, आगे देखिए क्वेश्चन, आगे देखिए क्वेश्चन बहत्तर नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, बहत्तर देखिए ये जो है करंट अफेयर क्वेश्चन है। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर, जैसे कि क्वेश्चन की ओर देखिए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, सतहत्तर में कहा गया भारतीय संविधान में डैश भाग और डैश की अनुसूचियां हैं। भारतीय संविधान में डैश भाग और डैश की अनुसूचियां हैं। तो बताइए सतहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा, सतहत्तर का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पच्चीस भाग है बारह अनुसूचियां हैं। भारतीय संविधान में पच्चीस भाग है बारह अनुसूचियां हैं, तो सतहत्तर का बी आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आइए क्वेश्चन की ओर, आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, आगे देखिए क्वेश्चन इक्यासी नंबर क्वेश्चन, इक्यासी में कहा गया एक अपसारी लेंस की फोकस दूरी पचास सेमी है तो लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इक्यासी का आंसर क्या हो जाएगा, इक्यासी का आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में दिया गया, क्वेश्चन में दिया गया एक अपसारी लेंस, तो अपसारी लेंस का मतलब क्या होता है? अवतल लेंस। अपसारी लेंस का मतलब अवतल लेंस। अभिसारी का मतलब हुआ उत्तल लेंस। जब होगा अप, अप हो गया तो क्या हो गया? अवतल लेंस। अभी हो जाएगा तो उत्तल, उत्तल लेंस हो जाएगा, उत्तल लेंस। ये अपसारी है तो है अवतल लेंस। तो अवतल लेंस में इसका हमको 50, फोकस दूरी कितना दिया गया? 50। फोकस दूरी कितना है? एफ कितना है? 50 है, तो 50 है इसका। उसके बाद देखिए 50 है तो इसका लेंस, इसका क्या हमको निकाल, क्षमता निकाल, पी बराबर क्या होता है? पी बराबर एक बटा एफ होता है, एक बटा एफ। तो जैसे कि देख सकते हैं एक, उसके बाद एफ का मान हमको कितना? 50। 50 क्या चीज़ है? सेंटीमीटर है। क्या है? सेंटीमीटर। तो हमको इसको मीटर में कन्वर्ट करना है, मीटर में कन्वर्ट करना है तो ऊपर 100 चल हो जाएगा, ऊपर 100, तो 50 दूनो हो गया 100, तो कितना माइनस टू डी निकल कर चला आया, माइनस टू डी इसका ऑप्शन सी इसका आंसर निकल कर चलाया। तो इस प्रकार से क्योंकि सेंटीमीटर दिया गया है तो सेंटीमीटर डी का मतलब होता है मीटर, तो हमको मीटर में कन्वर्ट करना है तो ऊपर 100 हो जाएगा तो मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो 50 दूना 200, क्योंकि यह है अवतल लेंस माइनस में आएगा, तो इसका आंसर हो गया माइनस टू डी, इक्यासी का माइनस टू डी। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। देखिए बिरासी नंबर क्वेश्चन, बिरासी नंबर में क्या कहा गया? बिरासी में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया क्लो, क्लोर एल्कली प्रक्रिया को निरूपित करता है। क्वेश्चन में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया क्लोर, क्लोर एल्कली प्रक्रिया को निरूपित करता है। तो बताइए बिरासी का आंसर क्या हो जाएगा? बिरासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका आंसर हो जाएगा N A C L plus two R two O, और उसके बाद इसको सॉल्व करने पर two N O R plus C L plus R two, इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर बिरासी का डी हो जाएगा, बिरा-, बिरासी का डी। तो जैसे जैसे देख सकते हैं कहा गया क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया क्लो एल्कली प्रक्रिया को निरूपित करता है, तो ऑप्शन डी इसका आंसर बिरासी का डी हो जाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर, आगे देखिए क्वेश्चन, तिरासी नंबर क्वेश्चन देखिए, तिरासी में कहा गया शोषण की दर प्रकाश संश्लेषण की दर से अधिक होने से पौधों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। क्वेश्चन में कहा गया शोषण की दर प्रकाश संश्लेषण की दर से अधिक होने से पौधों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो बताइए तिरासी का आंसर क्या हो जाएगा। तिरासी का आंसर क्या हो जाएगा? तो तिरासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा। उत्पादित भोजन की तुलना में अधिक भोजन ऑक्सीजन होगा जिससे पोषण के प्रभाव में पौधा सूख जाएगा। उत्पादन भोजन की तुलना में अधिक भोजन का ऑक्सीकरण होगा जिससे पोषण के अभाव में पौधा सूख जाएगा। इसलिए क्वेश्चन कहा गया शोषण की दर प्रकाश संश्लेषण दर से अधिक होने से पौधा पर क्या प्रभाव होगा? पौधा सूख जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, तिरासी का बी आंसर हो जाएगा, क्योंकि उत्पादन भोजन की तुलना में अधिक भोजन ऑक्सीकरण होगा जिससे पोषण के प्रभाव, पोषण के अभाव में पौधा सूख जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी तिरासी का। चलिए क्वेश्चन के आगे आगे देखिए क्वेश्चन सतासी नंबर क्वेश्चन। सतासी नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? सतासी में कहा गया यौगिक सी टू एच सिक्स और सी थ्री एच एट में डैश इकाई का अंतर और डैश श्रेणी से संबंधित है। कहा गया यौगिक सी टू एच सिक्स और सी थ्री एच एट में डैश इकाई का अंतर है और डैश श्रेणी से संबंधित है। तो बताइए सतासी का आंसर क्या हो जाएगा? सतासी का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इसका आंसर सी एच टू हो जाएगा, इसका अंतर सी एच टू हो जाएगा अंतर, क्योंकि सी में दो है सी में थ्री, इसका अंतर एक सी एक सी बचा, एच सिक्स एच एट इसमें भी अंतर दो बचा तो सी एच एच टू हो गया। अब ये कौन श्रेणी में आता है? तो समजातीय श्रेणी में आता है। ये कौन श्रेणी में आता है? समजातीय श्रेणी, तो सी एच टू समजातीय श्रेणी, ऑप्शन सी सतासी का सी आंसर हो गया। चलिए आए क्वेश्चन की ओर आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। नवासी नंबर क्वेश्चन देखिए, नवासी में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्मीय ऊर्जा का इकाई नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्मीय ऊर्जा की इकाई नहीं है? तो बताइए नवासी का आंसर क्या हो जाएगा। नवासी का हो जाएगा ए आंसर, किलोवाट जो है ऊष्मीय ऊर्जा का इकाई नहीं है। वाट सेकेंड है, कैलोरी है, जूल है, कौन नहीं है? किलोवाट ऊष्मीय ऊर्जा का इकाई नहीं है। ऑप्शन ए इसका उना इसका हो जाएगा नवासी का ए आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। आगे क्वेश्चन देखिए नब्बे नंबर क्वेश्चन, नब्बे में कहा गया त्रिपुरा राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के अनुसार त्रिपुरा राज्य के सभी या किसी भी आधिकारिक प्रयोजन हेतु किन भाषाओं का उपयोग किया जाना चाहिए। कहा गया क्वेश्चन में त्रिपुरा राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के अनुसार त्रिपुरा राज्य के सभी या किसी भी आधिकारिक प्रयोजक हेतु किन भाषाओं का उपयोग किया जाना चाहिए। तो बताइए नब्बे का आंसर क्या हो जाएगा। नब्बे का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बंगाली और कोकबोरोक। बंगाली और कोकबोरोक, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नब्बे का। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, इक्यानवे में कहा गया कौन सा राज्य AVGC animation virtual effects gaming and comics centre of excellence का आरंभ करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया। तो बताइए इसका आंसर इक्यानवे क्या हो जाएगा। इक्यानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया इस प्रकार से क्वेश्चन इसका रहेगा। उसके बाद चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया तिरानवे नंबर क्वेश्चन, ग्रह क्यों टिम ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं? ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं? तो बताइए तिरानवे का आंसर क्या हो जाएगा। चार ऑप्शन दिया गया है, तो तिरानवे का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि वे प्रकाश को विस्तारित स्रोत के रूप में कार्य करता है। क्योंकि वे प्रकाश के विस्तारित स्रोत के रूप में कार्य करता है, इसलिए ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते, इसीलिए नहीं टिमटिमाते हैं। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। आगे देखिए संतानवे नंबर क्वेश्चन, संतानवे नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया। कहा गया भारत के भारत में शिक्षा से संबंधित तमन्ना टूल किसने विकसित किया है? भारत में शिक्षा से संबंधित तमन्ना टूल टूल किसने टूल किसने विकसित किया है? तो बताइए संतानवे का आंसर क्या हो जाएगा। तो संतानवे का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई और राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और परीक्षण परिषद एनसीईआरटी, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा संतानवे का सी। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर।
अंठानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, अंठानवे में कहा गया डैश वसा के वाष्पीकरण में सहायक होता है। तो बताइए अंठानवे का आंसर क्या हो जाएगा? अंठानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा पित्त लवण। डैश वसा के पायसीकरण में सहायक होता है, कौन होता है? पित्त लवण। पित्त लवण जो होता है वसा के वाष्पीकरण में सहायक होता है। अंठानवे का डी आंसर। उसके बाद चलिए आए क्वेश्चन की ओर, लास्ट क्वेश्चन सौ नंबर देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को सूचना आदि प्रस्तुत करने के संबंध में प्रधानमंत्री को कर्तव्यों से संबंधित है? कहा गया क्वेश्चन में भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को सूचना आदि प्रस्तुत करने के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्यों से संबंधित है? तो बताइए सौ का आंसर क्या हो जाएगा? सौ का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अनुच्छेद अठहत्तर। अनुच्छेद अठहत्तर में भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद? अठहत्तर अनुच्छेद में राष्ट्रपति सूचना अधिक प्रस्तुत करने से संबंध में प्रधानमंत्री कर्तव्यों से संबंधित है। तो क्या होगा एक सौ का आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद अठहत्तर में। तो आप लोग शेयर जरूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब बच्चा स्टूडेंट की ओर कि इसको उनको पता हो सकेगा कि न्यू बुक का हमको मेरे पास में क्वेश्चन आ रहा है, हम बुक मार्केट से जो स्टूडेंट नहीं सक्षम हैं वो इस बुक से पढ़कर आगे बढ़ सकेगा। तो चलिए आप लोग शेयर जरूर कीजिए और लाइक करिए, जिससे मोटिवेट हम रहेंगे, आप लोग को लगातार सीरीज चलाते रहेंगे।